In this video will learn about our food. Food कहाँ से आता है और अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह का खाना क्यों है और क्या क्या खाना है। सो स्टार्टिंग विद मक्के की रोटी एंड सरसों का साग from Punjab, dosa sambar from Tamil Nadu, fish and rice from West Bengal, dal baati churma from Rajasthan and goshtaba from Kashmir. ये हर अलग अलग जगह का डिशेस अलग अलग होता है। किस चीज़ पे डिपेंड करता है कि वहाँ का मौसम कैसा है और वहाँ पर कौन सा क्रॉप्स ग्रो किया जाता है। जहाँ जैसा मौसम रहेगा वहाँ के लोग वैसा ही खाना खाएँगे, जहाँ जो क्रॉप्स मिलेगा वहाँ के लोग उसी को उगा कर खाना खाएँगे। तो इस वजह से हर जगह का खाना अलग अलग होता है एंड कौन सी जगह का क्या खाना है वो लर्न करना है। नेक्स्ट, बहुत जगह का मिठाई अलग अलग है, जैसे Kolkata is famous for rasgullas and mishti doi, Nagpur for soan papdi. इसी तरह से मोदक गणेश जी का गणेश चतुर्थी में बनता है, लड्डू जैसा ही होता है। नॉर्थ इंडिया में the mother of a new born baby is fed panjiri. आटा और ड्राई फ्रूट्स वगैरह को मिलाकर एक डिश बनाया जाता है, मिठाई, जिसको पंजीरी बोलते हैं। तो जिस मम्मी, जो मम्मी मतलब जो न्यू बॉर्न बेबी की मम्मी है उसको ये खिलाया जाता है। इस तरह से अलग अलग डिशेस बनता है, सबका अपना अलग अलग इंपॉर्टेंस है, अलग अलग कल्चर के according. See, it is written, mostly the food habits of the people depend on two factors, climate and crops grown in that area, which I have already explained. The people living in the desert, now this is an example. Rajasthan और गुजरात में पानी कम रहता है, तो इस वजह से वहाँ के लोगों को फ्रेश वेजिटेबल्स जल्दी से नहीं मिलता है, तो वो लोग ज़्यादातर दाल, अचार और बेसन के साथ, मतलब यही सब, इन सब चीज़ों को यूज़ करके डिश बनाते हैं। फिर जो लोग सी कोस्ट के आसपास रहते हैं, समुद्र के किनारे, कोस्टल एरियाज़ में, वो लोग कोकोनट और सी फूड ज़्यादा खाते हैं, फिश, क्रैब, ये सब चीज़। कश्मीरी, कश्मीर में ठंड बहुत है, तो वहाँ के लोग ठंड दूर करने के लिए केहवा, एक तरह का चाय होता है, वो पीते हैं। तो अलग अलग क्लाइमेट और अलग अलग क्रॉप्स ग्रोन के अकॉर्डिंग लोगों का खाने का स्टाइल अलग अलग हो गया। All over India people use a variety of flours to make chapatis from, मतलब रोटी बनाने के लिए सिर्फ गेहूं का आटा नहीं यूज़ होता, बहुत सारा चीज़ों, बहुत सारी चीज़ों का रोटी बनता है, आटा बनता है, जैसे wheat, rice, corn, soybean, kuttu, singhara, chana etcetera. Rotis form the backbone of the foods eaten in India. Mostly हर घर में दिन में एक या दो बार रोटी ज़रूर बनता है। The people of Punjab grow a lot of wheat, hence their staple diet, staple मतलब मेन डाइट उनका चपाती है। वो लोग पंजाब में ज़्यादा गेहूं का फसल है तो इस वजह से वहाँ चपाती ज़्यादा खाते हैं। साउथ इंडिया में चावल ज़्यादा उगाया जाता है तो वहाँ के लोगों का मेन डाइट में राइस है।
इसी तरह से लोकेशन के अकॉर्डिंग बदल गया। बट अब लोगों का फूड हैबिट्स ही बदल रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि लोग ज़्यादा ट्रैवल करने लग गए हैं, काम के पर्पज़ से भी या फिर घूमने फिरने या फिर पढ़ाई लिखाई के कारण, एजुकेशन के कारण बच्चे हॉस्टल में रहते हैं तो वहाँ का खाना खाना सीख जाते हैं। तो इस वजह से लोगों का फूड हैबिट्स चेंज हो रहा है। अब जैसे एक पंजाबी है तो भी वो साउथ इंडियन फूड एंजॉय कर रहा है बिकॉज उसका वो टेस्ट हो गया खाने का। So people are moving from one state to another for living, business and education. Many people even move from one country to another. Country change कर लेते लोग बिजनेस के कारण। तो जहाँ पर रहते हैं वहाँ का डिश अगर अच्छा लगने लगता है तो वो टेस्ट एक्वायर हो जाता है। तो इस वजह से लोगों का फूड हैबिट्स चेंज हो रहा है। जब हम लोग खाते हैं तब हम लोगों को टीवी नहीं देखना चाहिए because it is bad for our digestion. Now how do we get our food items? We get our food items from both plants and animals, but mostly we get from plants. Like wheat, rices, pulses, rice, pulses, vegetables, fruits, etc. We get from plants. Some vegetables are eaten raw. किसी वेजिटेबल्स को कच्चा खाते हैं, किसी को कुक करके खाते हैं। You already know those things. Uh, most fruits are eaten while they are ripe. Fruits पकने के बाद हम लोग खा लेते हैं, बट बहुत सारा ड्राई फ्रूट्स जैसे होता है वो सबको सुखा कर खाया जाता है। मसाला, स्पाइसेस, ये इंडियन डिश का एक इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। uh, कोई कोई मसाला को फ्रेश भी खाते हैं या सुखा कर भी खाते हैं, जैसे जिंजर, टर्मरिक। और कुछ कुछ स्पाइसेस है जिसको सिर्फ ड्राई करके ही खाते हैं, जैसे क्लोव्स, पेपर, रेड चिली। सबसे ज़्यादा मसाला इंडिया में प्रोड्यूस होता है। फिर बहुत सारा डिश है जैसे बहुत सारा आइटम्स है जैसे milk, eggs, mutton, chicken, fish, ये सब हम लोगों को एनिमल्स से मिलता है। मोस्टली अब लोग वेजिटेरियन डाइट को फॉलो कर रहे हैं, मतलब लोग मीट खाना कम कर रहे हैं because vegetarian diet is more healthy and वो जल्दी से डाइजेस्ट होता है, तो ये हेल्थ के लिए अच्छा है। इस वजह से बहुत सारे स्पोर्ट्स पर्सन भी अब वेजिटेरियन डाइट को फॉलो करने लग गए हैं। किसी किसी वर्ल्ड के किसी किसी हिस्से में cockroach, snake, snails, ant eggs, मतलब कीड़ी का अंडा को भी खाते हैं लोग, बैट्स, चमगादड़, मतलब अलग अलग एनिमल्स को लोग खाते हैं। डू नॉट वेस्ट फूड. हम लोगों को खाना बर्बाद नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि खाना, बहुत लोग ऐसे हैं जिनको खाना मिलता भी नहीं है, तो हम लोग बिना सोचे समझे खाना बर्बाद करते हैं, अपने प्लेट में ले लेते हैं, नहीं भाता है फिर जूठा डाल देते हैं। वैसा नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत poor, there are many people in our country who are very poor and can not even buy food. Moreover nature gives us food to eat and not to waste. लोग नेचर से हम लोग को खाना मिला खाने के लिए, बर्बादी के लिए नहीं।
These are the five principles of food. खाना का तीन पांच प्रिंसिपल है। पहला, buy only what you need. जो तुमको ज़रूरत है वही खरीदो। खरीद के बहुत सारा रख लेंगे, वो घर में बर्बाद होके जाएगा, कोई मतलब नहीं है। Cook it with love. खाना को प्यार से बनाना चाहिए। Serve it beautifully. Eat a balanced diet. Balanced diet you already know, जिसमें सारा न्यूट्रिएंट्स होता है। जंक फूड नहीं खाना चाहिए ज़्यादा। And take only as much as you need. जितना ज़रूरत है सिर्फ उतना ही लो। So this was all about food.